नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Shiva online classes में। दोस्तों आज की वीडियो डिफेंस स्पेशल वीडियो है। इस वीडियो में 10 क्वेश्चंस होंगे केवल, जो कि डिफेंस के एग्जाम्स के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चंस होंगे। तो दोस्तों ये जनरल नॉलेज की वीडियो है, इस वीडियो को देखते रहना एंड तक, एक एक क्वेश्चन इस वीडियो का आपके लिए महत्वपूर्ण है। तो दोस्तों ये वीडियो केवल डिफेंस के एग्जाम्स के लिए मद्देनजर मद्देनजर रखते हुए बनाई गई है। ये अगर आप डिफेंस की तैयारी कर रहे हैं तो इस वीडियो का एक एक प्रश्न आपके लिए महत्वपूर्ण है। और एग्जाम में निश्चित सफलता प्राप्त करने के लिए हमारे YouTube channel Shiva online classes को सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि मैं अपने चैनल पर इसी तरह से वीडियोस लेकर आता रहता हूं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज की वीडियो। तो दोस्तों हमारी फर्स्ट क्वेश्चन है आज का क्वेश्चन नंबर वन, भारतीय सेना का सर्वोच्च कमांडर कौन होता है? भारतीय सेना का सर्वोच्च कमांडर कौन होता है? ऑप्शन है आपके, ऑप्शन ए भारत का राष्ट्रपति, ऑप्शन बी सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश, ऑप्शन सी लोकसभा का अध्यक्ष एंड दोस्तों ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो भारतीय सेना का सर्वोच्च कमांडर दोस्तों होता है भारत का राष्ट्रपति। तो क्वेश्चन नंबर वन का करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए भारत का राष्ट्रपति। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा आज का क्वेश्चन नंबर टू, किस मुगल बादशाह को अपने ही पुत्र ने कैद किया? किस मुगल बादशाह को अपने ही पुत्र ने कैद किया था? तो ऑप्शन है दोस्तों आपके, option A Shahjahan, option B Akbar, option C Humayun and दोस्तों आपका ऑप्शन डी होगा जहांगीर। तो क्वेश्चन नंबर टू का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए शाहजहां। जी हाँ दोस्तों, शाहजहां के लिए ही उसके पुत्र ने कैद कर लिया था। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों हमारा question number three. Question number three आज का, यूएनओ की स्थापना किस वर्ष हुई? यूनाइटेड यूएनओ की यूएनओ की स्थापना किस वर्ष हुई? ऑप्शन है आपके 1936, 1945 एंड ऑप्शन डी है आपका उन्नीस सौ अट्ठावन और दोस्तों आपका लास्ट ऑप्शन है 1901। तो क्वेश्चन नंबर थ्री का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी 1945। जी हाँ दोस्तों, यूएनओ की स्थापना 1945 में हुई थी। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा आज का क्वेश्चन नंबर फोर, संसद के ऊपरी सदन को क्या कहते हैं? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, संसद के ऊपरी सदन को क्या कहते हैं? ऑप्शन है आपके, ऑप्शन ए संसद, option B Rajya Sabha, option C Rashtrapati Bhavan, option C इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों संसद के ऊपरी सदन को कहते हैं हम राज्यसभा, जिसके कार्यकाल जिसके सदस्य को कार्यकाल होता है छः वर्ष का। तो क्वेश्चन नंबर फोर का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी राज्यसभा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा दोस्तों आज का क्वेश्चन नंबर फाइव, भारत का पहला नाभिकीय शक्ति स्टेशन कहाँ पर है? ऑप्शन है आपके Kalpakkam, option B Korba, option C Trombay and दोस्तों आपका ऑप्शन डी होगा तारापुर। तो क्वेश्चन नंबर फाइव का दोस्तों करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन डी तारापुर। दोस्तों भारत का पहला नाभिकीय शक्ति स्टेशन जो है वो तारापुर में स्थित है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं दोस्तों। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है आज का क्वेश्चन नंबर, सॉरी दोस्तों मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि अगर आपने अभी तक हमारे वीडियो को सब चैनल को सब वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहे सबसे पहले। और दोस्तों मैं आपको बता देना चाहता हूं कि इस वीडियो की जो पीडीएफ है उसका मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे सकता हूं, दे दूंगा, और आप उस वीडियो की जो पीडीएफ है इसको डाउनलोड डिस्क्रिप्शन में क्लिक करके कर सकते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्स, अंतरिक्ष में जाने वाला पहला भारतीय है। अंतरिक्ष में जाने वाला पहला भारतीय है, उनका नाम है दोस्तों, ऑप्शन है आपके राम अवतार, समेश शर्मा, राकेश शर्मा और दोस्तों आपका ऑप्शन डी होगा रमेश शर्मा। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर सिक्स का करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी राकेश शर्मा। जी हाँ दोस्तों, अंतरिक्ष में जाने वाला पहला भारतीय है राकेश शर्मा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा आज का क्वेश्चन नंबर सेवन, असहयोग आंदोलन के नेता थे। असहयोग आंदोलन के नेता कौन थे? तो ऑप्शन है आपके option A Jawaharlal Nehru, option B Mahatma Gandhi, option C है दोस्तों आपका सुभाष चंद्र बोस एंड आपका ऑप्शन डी होगा दोस्तों दादा भाई नौरोजी। तो क्वेश्चन नंबर सेवन का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी महात्मा गांधी। दोस्तों असहयोग आंदोलन के जो नेता थे वो महात्मा गांधी थे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, हीराकुंड बांध किस राज्य में स्थित है? हीराकुंड बांध किस राज्य में स्थित है? ऑप्शन है आपके ऑप्शन ए महाराष्ट्र में, ऑप्शन बी बिहार में, ऑप्शन सी उड़ीसा में एंड दोस्तों आपका ऑप्शन डी होगा जम्मू कश्मीर में। तो क्वेश्चन नंबर एट का दोस्तों आपको जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन सी उड़ीसा में। जी हाँ दोस्तों, हीराकुंड बांध जो है वो उड़ीसा राज्य में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा आज का question number nine. Question number nine होगा दोस्तों, निम्नलिखित में से किसने भारत पर सबसे पहला आक्रमण किया था? निम्नलिखित में से भारत पर सबसे पहले आक्रमण किसने किया? ऑप्शन है आपके अफगानी, ऑप्शन बी तुर्क, ऑप्शन सी अरबी एंड दोस्तों आपका ऑप्शन डी होगा मुगल। तो सबसे पहले भारत पर आक्रमण किसने किया था? क्वेश्चन नंबर नाइन का दोस्तों करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन सी अरबी। जी हाँ दोस्तों, अरबियों ने सबसे पहले भारत पर आक्रमण किया था। तो क्वेश्चन नंबर नाइन का करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी अरबी। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों हमारा क्वेश्चन नंबर टेन, वंदे मातरम राष्ट्रीय गीत किस किताब से लिया गया है? दोस्तों हमारा जो राष्ट्रीय गीत है वंदे मातरम उसको किस किताब से लिया गया है? ऑप्शन है आपके Durgesh Nandini, option B Gitanjali, option C Anand Math and दोस्तों आपका ऑप्शन डी होगा चंद्रकांत। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर टेन का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी आनंद मठ। वंदे मातरम राष्ट्रीय गीत दोस्तों आनंद मठ किताब से लिया गया है। तो क्वेश्चन नंबर टेन का correct answer option C Anand Math. तो दोस्तों इस वीडियो में ये दस क्वेश्चन थे जो कि बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन थे। तो ये वीडियो आपको कैसे लगी मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। Thanks for watching दोस्तों, ऐसे ही सपोर्ट करते रहें हमारी वीडियो को और ऐसे ही चैनल को सब्सक्राइब करते रहिए। तो दोस्तों चलिए कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।